नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 16 जुलाई 2021। देख लेते हैं Indian Express के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम editorial और Idea पेज से डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट आर्टिकल है Past एज Present. देखो, तालिबान लगातार अपनी पकड़ बनाए जा रहा है अफगानिस्तान में, उसको लेकर के आर्टिकल है। लास्ट में थोड़ा सा जिस्ट ले लेंगे, राइट। यहाँ पर ये वाला आर्टिकल है द post-pandemic Doctors, कि किस तरीके से डॉक्टर्स को अपने आप को अपग्रेड करने की ज़रूरत है, उनकी ट्रेनिंग सिस्टम में क्या चेंजेस लाने की ज़रूरत है और कैसे एक हॉलिस्टिक मैनर में एक डॉक्टर, जो कि आप देखते हो कि कभी भी कोई बीमार होता है तो उसके ट्रीटमेंट से ज़्यादा उनको कंसोल करना, उनको शांत करना, हाँ, उनकी मेंटल स्टेटस को इम्प्रूव करना, उसके लिए काम करे। और एनवायरनमेंट से जितनी दूर चलती जा रही है हमारी मेडिकल साइंस, उसको एनवायरनमेंट के साथ में इंटीग्रेट करते हुए सोशल, अ, जो एक कोहेशन होना चाहिए, ठीक है, सोसाइटी के साथ में, वो देखेंगे। अच्छा आर्टिकल है, कुछ सजेशंस है एजुकेशन और साथ में जो हेल्थ सिस्टम है उसके लिए। ये देखिए article the ghost of section 66A of IT act 2000। इस आर्टिकल में बताया क्या जा रहा है कि इस सेक्शन को स्ट्रक डाउन कर दिया था सुप्रीम कोर्ट ने, उसके बावजूद अभी भी ये लगातार चलता जा रहा है। तो इसके लिए अभी सरकार को जल्दी से जल्दी एक सर्कुलर रिलीज़ करना चाहिए, क्योंकि अभी भी इस, अ, पर्टिकुलर सेक्शन को स्ट्रक डाउन हुए 6 साल हो चुके हैं, उसके बावजूद 745 के अराउंड केसेस चल रहे हैं, जो कि वाकई में बहुत दुखद है कि इतना ज़्यादा इन्फॉर्मेशन पेनिट्रेशन नहीं हो पा रहा है जितना कि आज टेक्नोलॉजी का यूज़ होना चाहिए। ठीक है, जो 2015 में की मुद्दा है वो एकदम ख़त्म कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने, उसके बावजूद अगर वो इसी तरीके से केसेस चल रहे हैं उन सेक्शंस के अंडर में, तो ये गलत बात है। ठीक है, इसके अलावा ये वाला आर्टिकल है, इसमें से एक दो पॉइंट्स निकालेंगे। The double engine effect, political ज़्यादा है ये पर्सपेक्टिव इसमें, बट एक दो पॉइंट है वो देख लेंगे लास्ट में। हेट स्पीच से रिलेटेड है। ला-, एंड Idea पेज पे हम देखेंगे ये वाला रिजर्वेशन से रिलेटेड आर्टिकल है, डिटेल में जानेंगे, अच्छा आर्टिकल है। यहाँ पर फिर से पॉलिटिक्स है, बट एक दो पॉइंट्स हैं वो निकाल लेंगे। और लास्ट वाला आर्टिकल है सिस्टर लूसी के लिए एक स्टैंडिंग की ज़रूरत है। That means कि अभी आप भी आप देखोगे कि जो भी कॉन्वेंट्स में काम करने वाली नन्स होती हैं उनके रिटायरमेंट के बाद में उनको कितनी परेशानी होती है, या फिर जो पुअर बैकग्राउंड से बिलोंग करने वाली नन्स हैं उनके साथ में जस्टिस नहीं होती। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन से ज़्यादा क्या सुपीरियर रिलीजियस, रिलीजियस डॉक्यूमेंट हो गए? नहीं ना। तो एक केस है उसको समझेंगे, और यूनिफॉर्म सिविल कोड या कॉमन सिविल कोड के लिए एक और सपोर्ट आपके लिए तैयार है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं उनको डिटेल में, बाकी समरी लेंगे। फर्स्ट आर्टिकल है on caste the road not taken. Article को लिखा है सुहास पालशिकर ने। देखो, Caste जो है ना लगातार एक ऐसा सिस्टम है जो कि भेदभाव का कारण बनता चला जा रहा है। इसके लिए रेमेडीज़ भी बहुत लाई गई हैं कि कैसे भी करके इस डिस्क्रिमिनेशन को हम ख़त्म करें, पर उन रेमेडीज़ के इम्प्लीमेंटेशन की बात करें तो वो भी अब फीकी पड़ती चली जा रही है। आज Caste बेस्ड इंटरेस्ट की बात करें या फिर दूसरे किसी और सेगमेंट की बात करें जहां पर हम इन सारी सामाजिक बुराइयां, कुरीतियां, इनको अलग करना चाहते हैं, या फिर सोशल स्ट्रेटिफिकेशन जो सोसाइटी में अपर Caste लोअर Caste, इस डिस्क्रिमिनेशन को ख़त्म करें, तो वहाँ पर एक सेटिस्फेक्शन वाला जो माहौल होना चाहिए ना कि हाँ वाकई में आ, कि पॉलिटिकल क्लास जो है वो करेक्ट करेगी सब कुछ आगे आकर के, उसमें भी डाउट है। तो ज्यूरिस्प्रूडेंस कि आपके यहाँ पर कानून कैसे चल रहे हैं उस पर भी डाउट है। देखो बात ऐसी है कि सुप्रीम कोर्ट की रिसेंटली दो रूलिंग्स आई है, एक तो महाराष्ट्र, दोनों की और दोनों की दोनों महाराष्ट्र से रिलेटेड है। वैसे तो ये मुद्दे कोई महाराष्ट्र तक की कन्फाइंड नहीं है, पर यहाँ पर केस स्टडी जो है हमारे पास में वो महाराष्ट्र की ही है, जिसमें ओबीसी के लिए रिजर्वेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अभी महाराष्ट्र सरकार ने एक प्रोविज़न किया था और उसको फिर सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्राइक डाउन कर दिया। अब रिजर्वेशन भी क्या है, दो मुद्दों की बात की जा रही थी। एक तो मराठा कम्युनिटी को बैकवर्ड क्लास के तौर पे कम्युनिटी कंसिडर करना, ओबीसी की कैटेगरी में डालना, और दूसरा पॉइंट है वो है ओबीसी रिजर्वेशन को लोकल बॉडीज में भी अप्लाई करना। जैसे कि आप देखते हो seventy third and seventy fourth constitutional amendment act के तहत ये बोला गया था कि S C S T plus women, इनके लिए रिजर्वेशन तो देखो कॉन्स्टिट्यूशन में पहले ही तैयार है, पर ओबीसी जो है अदर बैकवर्ड क्लासेस है उनके लिए अगर रिजर्वेशन प्रोविजन लोकल बॉडीज के इलेक्शंस में करने हैं तो वो स्टेट गवर्नमेंट टाइम पे कर सकती है अपने हिसाब से, राइट। तो ऐसे में स्टेट गवर्नमेंट रिजर्वेशन के प्रोविजन को लेकर के आए लोकल बॉडीज के इलेक्शन में ओबीसीज के लिए number one. Number two is Marathas को बैकवर्ड क्लास कम्युनिटीज में अगर डाल दिया जाए, दोनों मुद्दों को अगर देखें तो सुप्रीम कोर्ट का ये जो रिसेंट वर्डिक्ट है जिसमें मराठा कम्युनिटी के लिए रिजर्वेशन के प्रोविजन को स्ट्राइक डाउन कर दिया गया है, तो फिर से एक हाईलाइट करने वाली बात आ गई है कि क्या ये, क्यों ये रिजर्वेशन की बात अभी भी उठ रही है। नंबर वन, अभी तक भी क्या हमारे यहाँ पर Caste सिस्टम के चलते जो डिस्क्रिमिनेशन है वो खत्म हो पाया है या नहीं, या फिर Caste के चलते जो डिफरेंशिएशन डिस्क्रिमिनेशन था उसने जड़ें और ज़्यादा जमा ली है। देखो OBC reservation in local bodies की बात मैं पहले बता चुका हूँ, seventy third and seventy fourth constitutional amendment act के तहत है। अब यहाँ पर वो क्या रहा है, पॉलिटिक्स खेल दी जाती है, ठीक है। पॉलिटिक्स एक तो ये होती है कि जो रूलिंग पार्टी है वो लेकर के आती है और ये कहती है कि भाई प्रीवियस गवर्नमेंट्स ने कोई कदम नहीं उठाए वोट बैंक के चलते। अब इसमें क्या हो जाता है कि वो अपने रिजर्वेशन के प्रोविजंस लेकर के आते हैं, पर हमें पता है कि इंदिरा साहनी केस के तहत क्या कहा हुआ है सुप्रीम कोर्ट ने, जी फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा आप रिजर्वेशन नहीं दोगे। तो ऐसी परिस्थितियों में फिर जैसे मराठा कम्युनिटी को रिजर्वेशन का प्रोविजन दिया गया तो उसको स्ट्राइक डाउन कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने कि जी बिल्कुल भी ये कॉन्स्टिट्यूशनली अपेल्ड करने वाली बात नहीं है, अब इसको बिल्कुल स्ट्राइक करते हैं, स्ट्राइक डाउन करते हैं, खत्म करते हैं इसको, ठीक है। अब दूसरी तरफ अभी जो करंट सरकार है उसने ये बिल तो पास कर दिया, एक्ट बना दिया, पर उसके बावजूद सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्रक डाउन कर दिया। तो अब ऑपोजिशन पार्टी वाले जो हैं वो ब्लेम कर रहे हैं कि आप सोच समझ करके काम नहीं करते हो। और दूसरा यहाँ पर राइटर ये बोलना चाह रहे हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट है वो कुछ और ही मुद्दों के ऊपर प्रायोरिटी लेकर के चल रही है, जैसे कि एनआरसी का मुद्दा उसके ऊपर चल रही है, जबकि ओबीसी का जो मुद्दा है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें एक रिफॉर्म्स लाने की भी ज़रूरत है। जैसे कि आपको पता है कि ओबीसी में भी इंट्रा ओबीसी जो स्ट्रेटिफिकेशन हो रखा है, जिसमें आप देख सकते हो कि हाँ कुछ ओबीसी कम्युनिटी के लोगों ने कुछ ज़्यादा फ़ायदा उठा लिया है, बाकी ज़्यादातर लोग अभी भी डिप्राइव्ड है, उनको फ़ायदा नहीं मिल रहा है रिजर्वेशन का। तो ये कुछ ऐसे करंट मुद्दे हैं, इन मुद्दे पर हमें सोचने की ज़रूरत है, इन मुद्दों के बारे में हमें जानकारी की ज़रूरत है। देखो सुप्रीम कोर्ट की जो रूलिंग थी ना महाराष्ट्र रिजर्वेशन के लिए, वो एकदम प्रिडिक्टेबल थी कि हाँ वाकई में ये मुद्दा एकदम जुडिशरी में जाकर के ख़त्म हो जाएगा। पर वही चीज़ है, केवल और केवल एक ऐसी माहौल बनाने की कोशिश की जाती है कि बस केवल अटेंशन मिल जाए, ठीक है, रिजर्वेशन पारित हो या ना हो, बस केवल एक अटेंशन मिल जाए, यही एक चीज़ आती है। दूसरी, हम चलो महाराष्ट्र की यहाँ पे बात करते हैं, क्या ऐसा केवल महाराष्ट्र में कन्फाइंड है? जी बिल्कुल नहीं। गुजरात में पाटीदार, हरियाणा में जाट, वो ऐसी कम्युनिटीज़ हैं जो कि अपने हिसाब से बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग पावर की तरह काम करती हैं अपने एरियाज़ में, ठीक है। सरकारें बनती बिगड़ती हैं उनके पावर्स के बेसिस पे, उसके बावजूद अगर वो रिजर्वेशन की डिमांड करते हैं तो वाकई में एक रिव्यू की हमें ज़रूरत है। देखो एक लेजिस्लेटिव रिस्पॉन्स आप लेकर के आगे, वो भी अंदाजे के बेसिस पे कि हाँ जी रिजर्वेशन दे दो, अगर नाम ले लिया ओबीसी का तो कम से कम वोट तो मिल ही जाएंगे, पर सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्रक डाउन कर दिया, तो आप किस तरीके की क्यों एनर्जी वेस्ट करते हो आप? आज के तीन दशक पहले जब मंडल कमीशन के रिकमेंडेशंस को इंप्लीमेंट किया गया था तो उस टाइम पर आप देखोगे कि पॉलिटिक्स और ज्यूरिस्प्रूडेंस जो भी वर्डिक्ट आए हुए थे सुप्रीम कोर्ट के, उनके बीच में एक कॉम्बिनेशन देखने को मिला था और उस टाइम पर एक कंसेंसस मिल के आई थी पॉलिटिकल क्लास के बीच में और साथ में जो हमारी जुडिशरी है उनके बीच में। और तीन डायमेंशन उनकी मेन है, वो एक तो ये कि उस टाइम पे ये एक्सेप्ट किया गया, जी बिल्कुल सही बात है, Caste है ना वो ट्रेडिशनली हमारे यहाँ पर मेन कॉज रहा है कुछ सेक्शंस ऑफ the society के बैकवर्डनेस के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ एक्सेप्ट कर ली, एक्सेप्टिंग कि Caste क्या है, ट्रेडिशनली जो बैकवर्डनेस है कुछ कुछ सोसाइटी के जो लार्ज सेक्शंस हैं उनकी बैकवर्डनेस के लिए। तो एक तो ये डायमेंशन निकल के आई, तो इसके चलते क्या हो गया, ओबीसी को जो रिजर्वेशन प्रोवाइड करना था वो दे दिया गया। नंबर टू था कि रिजोर्टिंग ऑन रिजर्वेशन, बोला कि आप इस बैकवर्डनेस को कैसे ख़त्म करें, बोले इसके लिए क्या किया जा सकता है, रिजर्वेशन दे दो जॉब्स में और एजुकेशन सेक्शंस में, ठीक है जी, ये आपने भी दे दिया। फिर तीसरा जो आ जाता है डायमेंशन, 1990 की बात है, ठीक है, ध्यान रखें आप, जब वीपी सिंह गवर्नमेंट ने ओबीसी के लिए रिजर्वेशन इंप्लीमेंट कर दिया था, ठीक है, क्योंकि मंडल कमीशन ने अपनी रिकमेंडेशन तो जब इंप्लीमेंट हुआ था ना मंडल कमीशन की रिकमेंडेशन 1977 में जब जनता पार्टी सरकार आई थी उसी टाइम पे मंडल कमीशन की रिकमेंडेशन आ चुकी थी, राइट। तो third recognition, third point, third dimension क्या थी 1990 में, कि रिकग्निशन करना और अकोमोडेट करना, कि कैसे भी करके बैकवर्ड सेक्शंस को हम अगर थोड़ा बहुत भी उनको रिकॉग्नाइज कर लेंगे और उनकी ज़रूरतों को अगर अकोमोडेट कर देंगे तो हमारे पास में एक पॉलिटिकल बेस और इंक्रीज हो जाएगा, वोट और मिलने शुरू हो जाएंगे, तो वोट बैंक पॉलिटिक्स खेलनी शुरू कर दी। अब यहाँ से ये तीन डायमेंशन का जो मुद्दा है ये तो हो गया आपका Past में कि हाँ जी जब ओबीसीज के लिए रिजर्वेशन की बात की गई तो क्या हुआ था। अब आप देखो कि जैसे जैसे ये मैरिज आगे बढ़ती है, मैरिज का मतलब क्या हो गया, पॉलिटिक्स और ज्यूरिस्प्रूडेंस, इन दोनों के बीच में, फिर इन दोनों के आगे चलते चलते एक अनवांटेड चाइल्ड बोर्न होता है, ठीक है। वो कैसे? वो होता है कि सोशल जस्टिस का आप सेगमेंट लेकर के चले थे, ठीक है, और आपने अपनी पॉलिटिकल बेस को इंक्रीज करते हुए आपने रिजर्वेशन दे दिया, और उसका अब रिजल्ट क्या हो रहा है कि उसी डिमांड को लेकर के दूसरे सेक्शन ऑफ द सोसाइटी वो भी अब रिजर्वेशन की डिमांड कर रहे हैं। मतलब ये हो गया कि रिजर्वेशन के जो बेसिस थे सोशल जस्टिस इंश्योर करना, जो ट्रेडिशनली बैकवर्ड बैकवर्डनेस रही है Caste सिस्टम के चलते कुछ सेक्शंस की, तो उन सेक्शंस की ग्रीवेंसेस को आप रिड्रेस करने के लिए प्रोविजन लेकर के आए थे, पर रिजल्ट क्या रहा, सोशल इनजस्टिस तो लगातार बनी हुई है और डेडलॉक और बन गया है अभी कि कोई सोल्यूशन नहीं निकल रहा है। रिजल्ट, मराठास के अलावा जाट, पाटीदार ये भी लगातार डिमांड कर रहे हैं, जो कि नंबर्स में भी बहुत हैं और अच्छी खासी पकड़ रखते हैं अपने स्टेट्स के अंदर, अगर वोट बैंक की बात भी की जाए, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन की बात भी की जाए तो। फिर इसके बाद में बात आ जाती है कि कॉम्प्लिकेशन तो पहले ही आ गई, अब क्या है कि रिजर्वेशन की डिमांड होने लग गई है इकोनॉमिकली बेसिस पे, ठीक है। पहले तो सोशल बेसिस था, अब सोशो इकोनॉमिक डिस्ट्रेस के बेसिस पे। अब इकोनॉमिक डिस्ट्रेस का जो सेगमेंट और आ गया है रिजर्वेशन में, तो इसने तो मैटर को और ज़्यादा कॉम्प्लिकेट कर दिया है कि अब रिजर्वेशन में हम किस मुद्दे पर फोकस करें, इकोनॉमिक बेसिस पे रखें या किसी और मुद्दे पे। तो पॉइंट क्या आ गया, अजय अब रिव्यू का टाइम है, अब रिव्यू करो कुछ और, क्योंकि इस सिचुएशन का, इस कॉम्प्लेक्स सिचुएशन का सोल्यूशन ना तो जुडिशरी के पास में निकल पा रहा है, ना एग्जीक्यूटिव या पॉलिटिकल क्लास निकाल पा रही है। तो इसके लिए अब तीसरा एक आप कह सकते हो कि रिजर्वेशन के लिए थर्ड कमीशन कॉन्स्टिट्यूट किया जाए, ठीक है। इसके पहले देखो, मंडल कमीशन से पहले भी एक कमीशन कॉन्स्टिट्यूट होता। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे किस कमीशन ने रिकमेंडेशंस दी थी। जवाहरलाल नेहरू जी के टाइम पे भी वो रिकमेंडेशन आ गई थी जब कांग्रेस फुल फ्लेजेडली रूल किया करती थी पूरे कंट्री पे, उस टाइम पर भी रिजर्वेशन के प्रोविजंस की बात की गई थी, एक रिकमेंडेशन आई थी। मुझे आप बताओगे कमेंट बॉक्स में कि वो कौन सा कमीशन था, क्योंकि ऐसे कमीशंस के बारे में आजकल यूपीएससी प्रीलिम्स में पूछने लग गई है। तो ऐसे में ना तो जुडिशरी के पास में सोल्यूशन है, ना पॉलिटिकल क्लास के पास में सोल्यूशन है कि कैसे इस करंट डेडलॉक को ख़त्म करें। पर मुद्दा क्या है कि करंट डेडलॉक में तीन डायमेंशंस निकल के आ रही है। नंबर वन, एक तो ये कि रिजर्वेशन की डिमांड है ना, अभी कौन कर रहा है, बेटर ऑफ या पॉलिटिकली पावरफुल Caste, जैसे कि हमने देखा पाटीदार, जाट और ये लोग, ठीक है। तो ऐसे में एक तो डिमांड आ रही है यहां से, कॉम्प्लेक्स डेडलॉक का क्या कारण है, इसकी क्या डायमेंशन है। नंबर वन कि रिजर्वेशन की डिमांड कौन कर रहा है, बेटर ऑफ, जो कि इकोनॉमिकली अच्छे हैं या फिर उनकी अच्छी खासी पकड़ है अपने वहाँ पर समाज में, और साथ में पॉलिटिकली पावरफुल Caste है कि अगर हमें रिजर्वेशन जो देगा उसको हम वोट दे देंगे, ठीक है। दूसरी डायमेंशन ये निकल के आ रही है कि डीप कैज़म देखने को मिल रहा है, जहां पर बैकवर्डनेस जो है ना किसी भी सेक्शन के अंदर, वो आप देखो कि उसको खत्म करने के लिए जो रिजर्वेशन के प्रोविजन है उसको खत्म नहीं कर रहे हो। पॉइंट क्या रहा है कि सोशल जस्टिस को इंश्योर करने के लिए आप लेकर के आए थे रिजर्वेशन, और वो ही बैकवर्डनेस अभी तक, सोशल जस्टिस अभी तक आप नहीं दे पा रहे हो, लगभग इम्पॉसिबल हो गया रिजर्वेशन का यूज़ करके। एक वेपन जो बनाया गया था किसी और काम के लिए और पॉलिटिक्स के हत्थे चढ़ने के चलते हो गया कुछ और ही।
थर्ड डायमेंशन क्या है करंट सिनेरियो की, कि जो कास्ट आइडेंटिटीज थी उनको ख़त्म करने के लिए तो रिजर्वेशन दिया गया था ना कि अपर कास्ट जो है उसकी पकड़ अच्छी खासी है, तो लोअर कास्ट जो है जो अभी बैकवर्डनेस का सामना कर रही है ट्रेडिशनली, उन लोअर कास्ट को आप रिजर्वेशन दे दोगे तो समाज में उनकी रिकग्निशन होने लग जाएगी। पर अब क्या हो रहा है, कास्ट में जो डिवीजन है, ये जो सेपरेशन ऑफ कास्ट है, ये और ज़्यादा एक तरीके से पकड़ बना चुका है, ठीक है। कास्ट आइडेंटिटीज है ना, वो और ज़्यादा ग्रिप बना चुकी है। तो ऐसे में तो सोशल जो एक आप एक, एक जो कोलैबोरेशन क्रिएट करना चाह रहे थे वहाँ पर डिवीजन ज़्यादा होने को लग गया है। तो ऐसे में आप कैसे डिसाइड करोगे कि सोशल जस्टिस इंश्योर हो, कैसे आप बाउंड्रीज फिक्स कर पाओगे कि हाँ भाई ये कास्ट, उल्टा जो बाउंड्रीज हैं वो ज़्यादा स्ट्रांग हो गई है। तो ये तीन मुद्दे हैं जो कि करंट चैलेंज क्रिएट कर रहे हैं। अब बात आ जाती है राइटर की यहाँ पे कि देखो जी, मंडल कमीशन ने जब अपनी बात दी थी ना, अपनी रिकमेंडेशन दी थी, तो उन रिकमेंडेशन को आज अगर देखें तो वो लगभग लगभग एग्जॉस्ट हो चुकी है, क्योंकि प्रोविजन तो था सोशल जस्टिस, अब तो कुछ और ही हो रहा है, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन और हो गया है, कास्ट के नाम के ऊपर और ज़्यादा गैप्स आने लग गए हैं सोसाइटी के अंदर, जबकि रिजर्वेशन का प्रोविजन क्या था कि कैसे भी करके इंटीग्रेट करना है हमें सोसाइटी को। तो राइटर बोल रहे हैं कि पॉलिटिक्स, पॉलिटी या फिर इंटेलेक्चुअल सेगमेंट के जो लोग हैं, जो बुद्धिजीवी लोग हैं, उन लोगों को पांच इश्यूज को अभी रिकॉग्नाइज करने की ज़रूरत है, और उन पांच इश्यूज को रिकॉग्नाइज करके अगर आगे काम किया जाए तो शायद रिजर्वेशन का जो प्रोविज़न है उसका यूज़ किया जा सकता है, जो सोशल जस्टिस हम इंश्योर करना चाहते हैं। पर पॉलिटिकल क्लास से अगर हम एक्सपेक्ट करेंगे ना, वो तो देखो बेमानी सी बात है। पर फिर भी पांच पॉइंट क्या क्या है वो जानते हैं। देखो नंबर वन, इंट्रा ओबीसी डिफरेंशिएशन, कि अदर बैकवर्ड क्लासेस में जितनी भी कम्युनिटीज़ हैं उनमें आप ये देखो कि कौन सी कम्युनिटी, कौन सी कास्ट ज़्यादा प्रोग्रेस कर पाई है रिजर्वेशन का फ़ायदा उठा करके, उनको तो रिजर्वेशन से बाहर निकालने की ज़रूरत है, और जो लोग अपने अभी तक भी स्ट्रगल कर रहे हैं उनको रिजर्वेशन कंटिन्यू। तो मतलब क्या हो गया, इंट्रा ओबीसी डिफरेंशिएशन करो। देखो मंडल कमीशन के कुछ मेंबर्स ने कहा भी था कि टाइम के साथ साथ में हमें ये भी देखना पड़ेगा कि हम रिजर्वेशन तो दे रहे हैं अदर बैकवर्ड क्लासेस को, पर उसमें कुछ ऐसे एलिट्स हैं जो ज़्यादा फ़ायदा उठा लेंगे, और यही हो रहा है। नंबर टू जो इशू है that is intra caste stratification. एक ही कास्ट के अंदर, मतलब वहां पर आप ओबीसी में कास्ट को डिवीजन करोगे और उस कास्ट में भी आपको देखना पड़ेगा कि कुछ लोग तो अपर क्लास में कंसिडर हो गए जिनके पास पैसा अच्छा खासा होने लग गया है, मतलब एक घर के अंदर सरकारी नौकरी सरकारी नौकर हो गए, अच्छे खासे ऑफिसर्स हो गए, जबकि दूसरी तरफ उसी कास्ट के लोग गाँव में कहीं पे बंधुआ मजदूरी अभी भी कर रहे हैं। बंधुआ तो चलो बंद हो गया, पर फिर भी कहीं ना कहीं नरेगा में उनको काम करना पड़ रहा है कैसे भी करके अपनी रोजी रोटी कमाने के लिए। तो इंट्रा कास्ट स्ट्रेटिफिकेशन लगातार बढ़ता चला जा रहा है और इसी पर आकर के मंडल कमीशन की रिकमेंडेशन लिमिटेड हो जाती है कि हाँ वाकई में अब हमें एक रिव्यू करने की ज़रूरत है। देखो एक सोशियोलॉजिस्ट हैं जिसका नाम है डीएल सेठ, उन्होंने कहा था कि अभी जो सिस्टम चल रहा है ना हमारे यहाँ पर कास्ट कास्ट में, वो है क्लासिस, क्लासिसाइजेशन, ठीक है, कि क्लासिफिकेशन होने लग गया है। क्लासिसाइजेशन का मतलब हो गया कि क्लासेस बननी शुरू हो गई है, Caste की बजाय अब क्लास के बेस पे डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलता है। दूसरा इशू हो गया, इसको एड्रेस करने की जरूरत है। थर्ड इशू क्या आ जाता है कि आप ये देखो कि रिजर्वेशन का फ़ायदा कितना और क्या देना चाहते हो, वो स्पेसिफाई होना चाहिए, वेग टर्म्स नहीं होनी चाहिए। जैसे कि एम्प्लॉयमेंट में क्या फ़ायदा देना चाहते हो, एजुकेशन में और पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन में क्या फ़ायदा देना चाहते हो। पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन जैसे कि हमने शुरुआत में बात की थी, अर्बन जो लोकल बॉडीज़ के इलेक्शंस हैं उनमें ओबीसी के लिए रिजर्वेशन प्रोविजन, ठीक है। तो ऐसे में फिर फोर्थ इशू आ जाता है, जब तीन इश्यूज की हम बात कर लेते हैं, that is कि लिमिट्स क्या होनी चाहिए रिजर्वेशन की, कितने टाइम तक जाएगा, कितने हद तक आप रखोगे, एक फैमिली में कितने बंदे अगर रिजर्वेशन का फ़ायदा उठा लेंगे उसके बाद में वो फैमिली रिजर्वेशन के प्रोविजन से बाहर निकाल दी जाएगी। ऐसे में हमें अगर वाकई में सोशल जस्टिस इंश्योर करनी है ना, तो इन लिमिट्स को फाइनलाइज करना बड़ा ज़रूरी है। फाइनली जो सबसे चैलेंजिंग पॉइंट है दैट इज सेटिंग बाउंड्रीज, कि आप फिक्स तो करो कि किसको आप एलिजिबल समझते हो कि हाँ जी हम इसको रिजर्वेशन देंगे, ये लोग बैकवर्ड हो गए हैं और ये लोग एडवांस हो गए हैं। तो ऐसे में अभी तक जो रिजर्वेशन का मुद्दा है ना, वो हमेशा से एक दो चीज़ों से तो हमेशा परेशान रहा है। एक तो ये कि गरीबी और जो पीड़ा है, जो बैकवर्ड लोग हैं उन लोगों की जो गरीबी और उनकी पीड़ा है, ये तो सोच करके रिजर्वेशन दिया जाता है। और दूर का सपना क्या रहता है कि सबको वेलबींग इंश्योर हो, सब आसानी की ज़िंदगी जिए। पर समस्या क्या है, पॉलिटिक्स के हत्थे चढ़ने के चलते सोशल जस्टिस के ये जो तो की जो इंपॉर्टेंट पिलर, जैसे कि हम वेलफेयर स्टेट की बात करते हैं, डीपीएसपी में वेलफेयर स्टेट की बात करते हो, सोशियो इकोनॉमिक पॉलिटिकल जस्टिस की बात करते हो आप प्रियम्बल में, वो चीज़ें एक तरीके से धूमिल सी होती चली जाती है। तो जो ट्रेडिशनली एक सोशल ऑर्डर था जिसके चलते बैकवर्डनेस रिजल्ट के तौर पे निकल के आई, वो बैकवर्डनेस अभी भी ख़त्म नहीं हुई, क्योंकि अब पॉलिटिकल इकोनॉमी के चलते, मतलब जिन लोगों की पॉलिटिक्स में पकड़ है उन लोगों को इकोनॉमिकली ज़्यादा बेनिफिट्स हो रहे हैं, वो जो लोग ज़्यादा क्लास में अपर होते चले जा रहे हैं, और दूसरी तरफ जो लोग कम हैं, कमज़ोर हैं, वो बैकवर्डनेस के शिकार होते चले जा रहे हैं। तो ऐसे में Caste सिस्टम की बजाय अब क्लास में आप उलझ गए हो, और Caste सिस्टम में और ज़्यादा जो गैप्स हैं वो और बढ़ गए हैं। तो एक तरफ तो रिजर्वेशन का हमने यूज़ किया था कि कैसे भी करके इस सोशल जस्टिस को इंश्योर किया जाए, पर वही चीज़ है, आज एक नया ही सेपरेट इशू निकल के आ रहा है। और रिजर्वेशन की डिमांड कौन कर रहे हैं, जो डोमिनेंट Caste है वो अब रिजर्वेशन की डिमांड कर रहे हैं। तो राइटर सीधा लास्ट में एक ही चीज़ बोल रहे हैं, देखो जी ये टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, अगर इसमें आप उलझ गए तो पता ही नहीं पड़ेगा, आप कभी कुछ रिजल्ट भी निकाल पाओगे। तो टाइम आ चुका है कि third backward class commission constitute किया जाए, क्योंकि ना तो जुडिशरी के बस की बात है ना सरकार के बस की बात है, अभी तक कोई आउटकम प्रॉपर नहीं निकल रहा है। और जो प्रोविज़न लेकर के आप शुरुआत से चले थे कि हाँ हम रिजर्वेशन देंगे तो अपलिफ्टमेंट हो सकेगा, जो भी बैकवर्ड कैटेगरी के लोग हैं, क्लासेस के या Caste के लोग हैं, वो अभी तक भी नहीं निकल पा रहे हैं उस परेशानी से।
तो थर्ड बैकवर्ड कमीशन की ज़रूरत है, उसको कॉन्स्टिट्यूट करो, रिकमेंडेशन लो। सिचुएशन देख ही ली हमने, Past की देखी 1990, करंट सिचुएशन देख ली और फ्यूचर के लिए क्या-क्या इश्यूज है जिनको ध्यान में रख करके ये रिकमेंडेशंस दी जाएं। ठीक है, आगे चलता है। नेक्स्ट आर्टिकल है the post-pandemic doctors. Article को लिखा है के श्रीनाथ रेड्डी ने। देखो मेजर रिफॉर्म्स की अगर बात करें तो वेस्टर्न मेडिकल एजुकेशन में 1910 में आया था जब फ्लेक्सनर रिपोर्ट आई थी और उसमें यह कहा गया था कि जो हमारा ट्रेडिशनल मेथड है, मतलब वेस्टर्न की बात कर रहे हैं हम ना, कि आप फार्मासिस्ट की हाँ आप ही आप अपनी खुद से दवाई बनाओ और खुद ट्रीटमेंट प्रोवाइड कर दो, उसकी बजाय शिफ्ट करना शुरू कर दिया था कि हमें स्ट्रक्चर्ड मैनर में चेंज लेकर के आने हैं। वेस्टर्न कंट्रीज में आई थी, राइट। साइंस बेस्ड मॉडल्स पे काम करना है, लेबोरेटरी सपोर्टेड लर्निंग्स पे काम करना है कि हाँ जी लेबोरेटरी में अगर टेस्टिंग करवा दी सैंपल्स की तो उससे आपको स्टैटिस्टिक्स के ऊपर भी कमांड होने लग जाए, साइंस का आप यूज़ करने शुरू कर जाओ। और जो अप्रेंटिसशिप मॉडल था कि हाँ जी ट्रेनिंग दे दो और डॉक्टर बना दो, उसकी बजाय अब एक प्रॉपर मैनर में एजुकेशन सिस्टम चलाना चाहिए। तो ये जो कॉन्सेप्ट है इसी के आउटकम के तौर पर निकल के आती है मेडिकल कॉलेजेस। तो जो भी कॉलोनाइज कंट्रीज थे वहाँ पर मेडिकल कॉलेजेस जहाँ जो चल रही है, और आज इंडिया की बात भी करो हम उसी मॉडल पे मोर और लेस कंटिन्यू कर रहे हैं। तो जो भी परसेप्ट्स हैं, that means धारणाएं हैं, और जो भी प्रैक्टिसेज हैं जो डेली बेसिस पे कंडक्ट किए जाते हैं, वो देखो वेस्टर्न मॉडल की जो एक रिजिड अप्रोच थी जिसको बोलते हैं रिडक्शनिस्ट अप्रोच। रिडक्शनिस्ट अप्रोच का मतलब हो गया कि आप ह्यूमन बॉडी को पहले तो सबसे पहले तो आप इकोलॉजी को देखो, पूरी अर्थ को देखो, अर्थ में से आपने इकोलॉजी, इकोलॉजी में से भी एनवायर इसको ह्यूमन बीइंग को सेपरेट कर लिया। अब ह्यूमन बीइंग का मतलब हो गया ह्यूमन बॉडी की बात कर रहे हैं, मेडिकल साइंस की बात करते हो तो, तो ह्यूमन बॉडी में भी आप रिडक्शनिस्ट अप्रोच में क्या करते हो, धीरे धीरे अलग करते करते ऑर्गन्स के बारे में पढ़ना शुरू करते हो। जैसे कि आपने पूरी बॉडी में से ऑर्गन के बारे में स्टडी किया, ऑर्गन्स में भी टिश्यूज, और टिश्यूज में भी सेल्स, और सेल्स में भी आप देखोगे सब सेल्यूलर स्ट्रक्चर, जैसे कि आप देखते हो अंदर माइटोकॉन्ड्रिया और ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो धीरे धीरे आपने बॉडी को, एनवायरनमेंट को, पूरे एक सिस्टम को रिड्यूस करते करते कहाँ तक आए, सब सेल्यूलर स्ट्रक्चर तक। अब मुद्दा क्या आ जाता है कि आपने इतना ज़्यादा रिडक्शन कर दिया है कि जो इंटरकनेक्टेडनेस थी ना एक नेचुरल एनवायरनमेंट के और ह्यूमन के बीच में, वो आपने ख़त्म कर दी। तो ऐसे में क्या हो जाता है कि आप केवल और केवल एक कंजर्वेटिव मैनर में काम कर रहे हो। होलिस्टिक मैनर में अगर आपको काम करना है तो उस केस में आपको इंटरकनेक्टेडनेस को इग्नोर नहीं करना चाहिए। और ये चीज़ कोविड देखो सिग्नल साफ-साफ दे रहा है कि आपने जो भी मेडिकल साइंस में अप्रोचेस क्रिएट की वहाँ पर नेचर को इग्नोर किया, और अभी तक का जो डेवलपमेंट है उसमें आपने रिडक्शनिस्ट रिजिडिटी को ही फॉलो किया है, और आपके पास में अभी तक भी कोविड का कोई सही उपचार नहीं निकल पा रहा है। तो पॉइंट क्या आ जाता है कि हमें यहाँ पर एक मल्टी लेयर्ड हेल्थ सिस्टम को वर्ल्ड फंक्शनिंग के तौर पे, मतलब वर्ल्ड क्लास का एक मल्टी लेयर मेडिकल सिस्टम तैयार किया जाए जो कि एनवायरनमेंट के साथ में भी कनेक्टेड हो और जो रिडक्शनिस्ट अप्रोच है उसमें भी इंटीग्रेशन की तरफ हमें जाने की ज़रूरत है। क्योंकि आप एक चीज़ देखो कि किसी के अगर प्रॉब्लम है, मान लो कि हार्ट की प्रॉब्लम है, अब वहाँ पर उनको अगर ट्रीटमेंट दिया जाता है, वो मेडिकेशन कंटिन्यू लेते रहते हैं और उन मेडिकेशंस के चलते, एलोपैथी के ट्रीटमेंट के चलते, ये केस स्टडी आप मान देख लो कहीं पे भी, उसका रिजल्ट क्या निकलता है कि उनकी ज़्यादा दवाइयाँ लेने के लेने के चलते में चलने में उनके किडनी पे इफेक्ट आने लग जाता है। डायबिटीज़ वाले जो पेशेंट्स होते हैं उनकी किडनी धीरे धीरे फेल होने के चांसेस रहते हैं क्योंकि वो लगातार दवाइयाँ लेते रहते हैं। तो वो एक प्रॉब्लम, एक कारण बन सकता है। सिम-, सिमिलरली इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए 2010 में एक इंडिपेंडेंट ग्लोबल पैनल स्टैब्लिश किया जाता है जो कि उसका नाम दिया जाता है the commission on health professional education, कि कैसे आप ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हेल्थ प्रोफेशनल्स को एजुकेशन देना चाहते हो। तो उन्होंने मल्टी डिसिप्लिनरी, कोई पर्टिकुलर एक सेगमेंट की बजाय एक इंटीग्रेटेड मैनर में एजुकेशन दी जाए, सोशल रिस्पॉन्सिव मॉडल पे एजुकेशन देने की बात की गई कि सोसाइटी में एक सिस्टम ऐसा हो मेडिकल का कि वो बिल्कुल एकदम एलियंस की तरह ट्रीटमेंट ना दे करके एक इंटीग्रेटेड मैनर में काम करें। ये चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि कभी आप कोई आयुर्वेदिक डॉक्टर मतलब वैद्य जी के पास में जाना ट्रीटमेंट लेना और किसी एक डॉक्टर के पास में जाना जो प्राइवेट हॉस्पिटल में बैठता हो उससे ट्रीटमेंट लेना, आप खुद एक्सपीरियंस करोगे कि जो वैद्य जी हैं वो आपसे पूरी डिटेल पूछेंगे, बिठा करके आपसे जो बातचीत करेंगे आपको बहुत हद तक परिवार के बारे में पूछेंगे, आपको कंसोल करेंगे कि कैसे भी करके पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। जबकि प्राइवेट सेक्टर में वहाँ भी फीस स्लिप कटा ली, ठीक है जाओ, डॉक्टर ने पूछा क्या क्या है भैया आपके क्या क्या प्रॉब्लम है, आपने बोल दिया मेरे ये ये प्रॉब्लम है, तो उसके बाद में आप वहाँ से फ्री, पैसा दे दिया, फ्री हो गए, दवाई ले लो, दैट्स इट. जबकि यहाँ पर वैद्य जी के पास में आप जाओगे, आपके वहाँ पर एक्चुअल में हॉलिस्टिक ट्रीटमेंट आपको देखने को मिलेगा। ये सारी चीज़ें आयुष डिपार्टमेंट के सारी चीज़ों पे आप लगा सकते हो जो कि इंडिया में ट्रेडिशनली फॉलो की जाती है। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस मैं शेयर कर रहा हूँ आपके साथ में, राइट। तो ऐसे में आप देखो कि हमें सोशल रिस्पॉन्सिव मॉडल बनाना चाहिए मेडिकल एजुकेशन के लिए। ये चीज़ रिकॉग्नाइज की गई थी इस ग्लोबल पैनल ने, ठीक है, 2010 में, कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हम कैसे बीमारियों को या फिर ये जो भी आज का माहौल बना हुआ है इसको टैकल कर सकते हैं। तो कमीशन ने जो भी बोला था ना कि एक हॉलिस्टिक अप्रोच होनी चाहिए मेडिकल एजुकेशन में, साइंटिफिक अप्रोच होनी चाहिए, जो हेल्थ सिस्टम है वो उसकी जो इंटरकनेक्टेडनेस है ना वो इस तरीके से होनी चाहिए कि आप एनवायरनमेंट को बिल्कुल सेपरेट करके ना चलो, ठीक है। पर वही चीज़ है कि देखो रिजल्ट आने बाकी है। सेम चीज़ गवर्नमेंट के द्वारा नॉमिनेटेड एक entity that is medical council of India, उन्होंने भी ऐसे कुछ बातें कही थी कि हमें कंजर्वेटिज्म की तरफ ना जा करके कुछ चेंजेस लाने की ज़रूरत है, हमें यूज़फुल रिफॉर्म्स लाने की ज़रूरत है। पर वही चीज़ है देखो कि डेमोन्स्ट्रेट अभी नहीं हो पा रहे हैं, इम्पैक्ट्स आउटकम नहीं मिल पा रहे हैं। और कोविड नाइन्टीन ने देखो ये चीज़ बिल्कुल क्लियर कर दी है।
आज के टाइम पे ज़रूरत क्या है कि मेडिकल एजुकेशन में जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको एड्रेस किया जाए, जिसमें डॉक्टर्स को, जो यंग डॉक्टर्स हैं उनकी कॉम्पिटेंस को इंक्रीज़ किया जाए। वो कैसे कि मानो आज लेबोरेटरी बेसिस पे रिसर्च होकर के आती है, सॉरी लेबोरेटरी की जो रिपोर्ट्स आती हैं उनके बेसिस पे प्रिडिक्शन प्रॉपर की जाए। दूसरी चीज़ ये कि एक छोटी से सिम्टम अगर आ जाए तो वहाँ पर आंख मीच के दवाइयाँ लिखने की ज़रूरत नहीं है। प्रिस्क्रिप्शन लिख दिया, लंबा चौड़ा प्रिस्क्रिप्शन कि हाँ कोई ना कोई सी दवाई का तुक्का तो लग ही जाएगा, तुक्का नहीं। आज साइंटिफिक अप्रोच के बेसिस पे आपके पास में लेबोरेटरी से सैंपल की डिटेल आती है तो उसके बेसिस पे आप वही रिकमेंड करो ना जो वहाँ पर डिमांड आ रही है। आप क्यों आंख मीच करके लंबी सारी लिस्ट बना करके दे देते हो? तो ये ट्रेनिंग में चेंजेस आने की ज़रूरत है। और ये चीज़ देखो कोरोना ने बिल्कुल क्लियर किया है। जब आपने देखा होगा हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन करके जो एक ड्रग थी उसको शुरू में आंख मीच के बोल दिया कि बोलो बहुत ही बढ़िया है, ये आराम से कोविड को टैकल करती है। रिजल्ट क्या निकला, जब साइंटिफिक स्टडीज़ हुई उसके बारे में, जब टेस्टिंग हुई लेबोरेटरी में, तब पता पड़ा कि उसका कोई इफेक्ट ही नहीं आ रहा है कोविड को कंट्रोल करने में। तो ये आंख मीच करके काम करना बिल्कुल गलत है। ऐसे में time honoured scientific percept, that means कि आज के समय की क्या डिमांड है उसके हिसाब से धारणा बने, उसके हिसाब से मॉरल वैल्यूज़ के ऊपर मेडिकल प्रोफेशनल्स जो हैं वो काम करें, बजाय इसके कि वो कॉमर्शियलाइज्ड हेल्थ केयर के ऊपर फोकस करें कि हाँ जी कितने रुपए कमा रहे हैं, लोन इतना चल रहा है, घूम के आ जाएंगे तो इसलिए काम चल जाएगा। नहीं जी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हेल्थ केयर प्रैक्टिशनर भगवान, भगवान के रूप में देखा जाता है डॉक्टर्स को, तो वहाँ पर इनको टाइम की डिमांड को समझ के आगे चलने की ज़रूरत है। तो ऐसे में न्यू साइंटिफिक एविडेंसेस की बात करें, नई जो क्लिनिकल गाइडलाइंस हैं या फिर फ्यूचर रिसर्च जो होने वाली है उनको अगर देखें तो डॉक्टर्स की ट्रेनिंग भी उन्हीं के हिसाब से होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप अभी तक भी थंब रूल पे चल रहे हो, चेंजेस नहीं लेकर के आ रहे हो, ठीक है। इसमें ज़रूरत क्या है कि एक रिसर्च मेथोडोलॉजी की अंडरस्टैंडिंग डॉक्टर्स में डेवलप हो, जो मैं आपको बता चुका हूँ कि रिपोर्ट्स अगर आए लेबोरेटरी से तो उनको आइडिया लग जाए कि वाकई में क्या ट्रीटमेंट हमें देना है, ठीक है। ऐसा नहीं अभी देखो मीडिया में, सोशल मीडिया में या फिर पीयर रिव्यू में कितना सारा निकल के आया कि कितना अनसाउंड मैनर में मेथोडोलॉजीज यूज़ की गई है। वहाँ पर उन्होंने इनएडिक्वेट प्रोटेक्टिव फिल्टर्स का यूज़ करके ट्रीटमेंट दिया और बहुत सारे पेशेंट्स को दूसरे साइड इफेक्ट्स होने लग गए। मेडिकल एजुकेशन है ना, वो देखो इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, जिसमें आज देखो स्टैटिस्टिक्स को तो समझना हर किसी के लिए ज़रूरी है। आज हम क्यों ये डेटा पढ़ते हैं, एक ट्रेंड को तो समझना होता है ना हमें कि लोगों का क्या परसेप्शन है या फिर किस तरीके से आपने कोई भी रिफॉर्म ली है, पॉलिट एक एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म ली अपने ज़िले के अंदर, तो वहाँ पर लोगों की एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे क्यों इंप्लीमेंट की जाती है कोई स्कीम, एक साथ से पूरे इंडिया में या पूरे और स्टेट में क्यों इंप्लीमेंट नहीं की जाती। देखते हो ना कि पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे यहाँ पर इन इन डिस्ट्रिक्ट्स में अब इम्प्लीमेंट की जा रही है ये स्कीम, तो वो क्या है, वहाँ से आपको आइडिया मिल जाएगा कि कितना रिस्पॉन्ड कर रहे हैं लोग उससे। तो ऐसे में बीमारियों के बारे में डॉक्टर्स को प्रॉपर ट्रेनिंग हो, सेम चीज़ आप देखो कि स्टैटिस्टिक्स जो डेटा उनके पास में जो भी आ रहा है लेबोरेटरी के बेसिस पे या फिर जो भी ट्रेंड देखने को मिल रहा है उसको वो स्टडी करें, उसके हिसाब से एक well balanced well balanced manner में एक प्लान होना चाहिए, फिर डॉक्टर्स अपनी एक्टिविटीज़ को कंटिन्यू करें। ठीक है, यहाँ पर ज़रूरी है एक इंटरनल वैलिडिटी को भी देखने की और एक एक्सटर्नल वैलिडिटी को भी देखने की। जब भी कोई डॉक्टर अगर जजमेंट लेना तो दोनों वैलिडिटीज़ देखने की जरूरत। इंटरनल वैलिडिटी का मतलब हो गया कि जो भी लेबोरेटरी से रिपोर्ट आ रही है उस रिपोर्ट से आइडिया लग जाए कि हाँ क्या रिजल्ट हो सकता है, नंबर वन। एक्सटर्नल वैलिडिटी का ये कि आपने कुछ भी रिकमेंडेशन दी, कुछ भी दवाइयाँ लिखी, कुछ भी आपने ट्रीटमेंट लिखा, उसका एप्लीकेबिलिटी है कि नहीं, उसकी पॉसिबिलिटी है कि नहीं। बस वही बात नहीं तो फिर आंख मीच करके आप क्या कर दोगे जी, मन में आए जो दवाइयाँ लिख दोगे। देख देखो यहाँ पर हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन बिल्कुल फेल हो गई क्लिनिकल ट्रायल्स के अंदर, जबकि बहुत सारी दवाइयाँ कंज्यूम की गई थी, ब्लैक मार्केटिंग तक होने लग गई थी। तो डॉक्टर्स अगर इस जगह पे अगर इन इनअप्रोप्रिएट मैनर में काम करेंगे तो गलत हो जाएगा। इसके अलावा आरटीपीसीआर की बात करो या रेट्स की बात करो, ये टेस्टिंग होती है आपको पता है, इनके बारे में आप बैक टू बैक आप एक बार एक डॉक्टर के पास में जाएं आप और डॉक्टर से बातचीत की आपने, डॉक्टर बोले कि भाई आपको टेस्ट तो कराना ही पड़ेगा। टेस्ट कराने से पहले अगर वहाँ पर सिम्टम्स अगर माइल्ड है, आपको लगता है कि ट्रीटमेंट किया जा सकता है, तो आप टेस्टिंग की लाइन में क्यों लगाते हो आप उनको? उससे क्या होगा कि अगर कोविड कॉम्प्लिकेशन नहीं बढ़ी हुई है और लाइन में लगने की वजह से कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा बढ़ गई तो ये भी मुश्किलें हैं। तो ऐसे में एजुकेशन सिस्टम जो है उसको हमें चेंज करने की ज़रूरत है, पर्टिकुलरली मेडिकल एजुकेशन की अगर बात की जाए तो। फिर राइटर बता रहे हैं कि क्लिनिकल टेस्टिंग हो गई, ठीक है, फिर उसके बाद में टेस्ट में पॉजिटिव आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है, उसको आप हंड्रेड परसेंट सही मान लेते हो। क्या ये रियल है? क्योंकि हमने कितनी बार देखे हैं फॉल्स पॉजिटिव और फॉल्स नेगेटिव भी बहुत ज़्यादा मिले हैं। तो ऐसे में जो सिम्टम्स है ना पेशेंट्स के पेशेंट्स के उनको आप थोड़ा समझो, ठीक है। बाइजियन कॉन्सेप्ट आ जाता है यहाँ पर, जो कि मेडिकल स्कूल में इसको बाइजियन मॉडल बोला जाता है, जिसमें कि थोड़ा सा भी अगर आपको डाउट लगे रिपोर्ट्स लिख दो, हाँ जी जाओ इस लैब में ये टेस्टिंग होगी, इस लैब में ये टेस्टिंग होगी, इस लैब में ये टेस्टिंग होगी। अरे भाई थोड़ा बहुत सिम्टम्स तो आप भी समझो ना, क्योंकि एक इंडिविजुअल जब बीमार होता है वो हॉस्पिटल में पहुंच गया, इसका मतलब उसको फाइनेंशियली भी प्रॉब्लम होने वाली है, तो बायोलॉजिकली भी वो बहुत ज़्यादा इश्यूज़ का सामना करने वाला है। तो आप क्यों ना सोच समझ करके डिसीजन लेते हो, ऐसे नहीं कि बस उठाया भाई टेस्ट कर लो, वेस्टफुल ना हो जाएगा ये तो। ऐसे में लंबी लाइन लग जाती है और जो नीडी है उन लोगों को आप सहायता नहीं कर पाते हो। हुआ क्या था ये सेकेंड वेव के टाइम पे कि जिन लोगों के हल्की फुल्की भी ऑक्सीजन कॉम्प्लिकेशन थी उन लोगों को बोल दिया, बोला कि ऑक्सीजन पे लो, ऑक्सीजन पे लो, वेंटिलेटर लगाओ इनके, जल्दी से आईसीयू में शिफ्ट कर दो। और जबकि जो वाकई में नीडी लोग थे वो लोग फिर बाद में बाहर मर रहे थे। तो मौत इसी वजह से तो हुई थी ना, वेल मैनर में प्लानिंग नहीं हुई। वैसे जो राइटर है खुद डॉक्टर है, यहाँ पे आप देख सकते हो, कार्डियोलॉजिस्ट, एपिडेमियोलॉजिस्ट, ठीक है, Public health foundation of India के प्रेसिडेंट है इस पर्टिकुलर सेक्शन के ये। तो ये चीज़ें इनके खुद के पर्सनल, जो एक एक्सपर्ट है वो ये बात बोल रहे हैं। बार बार में आप सिटी स्कैन कराओगे, सिटी स्कैन खुद ऑर्गन्स को डैमेज कर देता है अगर आप बार बार कराओगे। देखो एक टेलीमेडिसिन का कॉन्सेप्ट बड़ा अच्छे से डेवलप हुआ है, जिसमें आपने डॉक्टर से अगर बातचीत की हो कभी, ठीक है, तो उनसे बातचीत जब आप करते हो तो आप अपनी सिचुएशन बताते हो और आप आपको ट्रीटमेंट दे देते हैं सिम्टम्स को पूछ के, और उसका आपको रिजल्ट मिल जाता है। तो उसमें देखो इकोनॉमिक कॉस्ट कितनी आई, कॉस्ट इफेक्टिवनेस आई कि नहीं, और कितना कन्वीनियंट होता है कि आप घर पे बैठ करके ट्रीटमेंट लोगे और पास के मेडिकल शॉप से जाकर के ड्रग्स परचेज कर लोगे, हो गया आपका आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट। तो टेलीमेडिसिन को एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है। इसमें मेडिकल स्टूडेंट्स को देखो वो इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी ट्रेनिंग देने की ज़रूरत है। इससे क्या हो जाएगा कि वही चीज़ है, एफिशिएंटली काम हो पाएगा। पेशेंट का डेटा, अब जैसे व्हाट्सएप के ऊपर भी कंसल्टेशन होते हैं आजकल, आप जैसे फ़ोटो खींचो आपने जो भी रिपोर्ट्स हैं उनकी या फिर उनकी पीडीएफ्स हैं वो शेयर कर दो, और उसके बाद में डॉक्टर ऑटोमेटिकली आपको बता देंगे कि भाई ये ये प्रॉब्लम है, इसके बाद में आपको ये ये करना है, ठीक है। तो ऐसे में क्या हो जाता है कि एक आसान तरीके से आप अपनी बीमारी को ख़त्म करने में सक्सेसफुल होते हो। तो एक चीज़ ये हो गई कि आप यहाँ पर टेलीमेडिसिन को इंट्रोड्यूस करो और इसके लिए ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करो, जो भी अभी जो यंग यंग डॉक्टर्स हैं जो अभी बन रहे हैं उनके लिए, क्योंकि पुराने वाले तो देखो फिर भी जो एक्सपर्ट्स हैं वो तो ठीक है, पर फिर भी वही चीज़ है, पुराने वाले थोड़े रिजिडिटी को थोड़ा सा मानते हैं, जो भी चीज़ें हैं उनको जल्दी से चेंज नहीं करते हैं, तो ऐसे में ये चीज़ हो जाती है इंपॉर्टेंट। फिर आप देखो डॉक्टर्स को एक मेडिकल कॉन्सेप्ट्स के ऊपर क्लैरिफिकेशन होने की ज़रूरत है, रिसर्च फाइंडिंग्स के बारे में उनके बारे में उनको नॉलेज होनी चाहिए कि क्या आउटकम आ रहा है। मतलब वही चीज़ आप Current Affairs से जिस तरीके से अपडेटेड रहते हो उसी तरीके से डॉक्टर्स को भी Current Affairs से, अपने खुद के Current Affairs से अपडेट रहने की ज़रूरत है। आप देखो कि एक परिस्थिति जहाँ ये बहुत ही अच्छा कोट है यहाँ पर, लिविंगटन ट्रूडो, ठीक है, पब्लिक हेल्थ पायनियर हैं ये, मतलब आप देखो कि मेडिकल हेल्थ के अंदर मेडिकल सिस्टम में कितना अच्छे से इन्होंने काम किया। तो इनका एक कोट आप देखो वो ये है, टू क्योर समथिंग, मतलब होता क्या है फिजिशियन का काम क्या है, वो ये टू क्योर समटाइम्स, आप ट्रीटमेंट देते हो कुछ देर के लिए, रिलीव ऑफन, और नॉर्मली आप क्या करते हो स्ट्रेस को रिलीव करने की कोशिश करते हो जो भी आपके आसपास हो, और कंफर्ट ऑलवेज, हमेशा स्मूथ लैंग्वेज में बात करो। ऐसा नहीं कि भैया आपको 50 लाख रुपए पहले जमा कराने पड़ेंगे, 5 लाख रुपए पहले जमा कराने पड़ेंगे तभी ट्रीटमेंट होगा। चलो उसके लिए सरकारों ने अपनी तरफ से आयुष्मान भारत स्कीम चला दी है, या फिर मैं राजस्थान से हूँ तो राजस्थान में मुख्यमंत्री चिरंजीवी जो स्कीम चला रखी है उसमें 5 लाख रुपए तक का फ्री ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया जा रहा है। तो ये तो चलो वेलफेयर स्टेट का अप्रोच हो गया, पर वहाँ पर डॉक्टर्स की जो ड्यूटी है ना वो होनी चाहिए कि आप ज़्यादा से ज़्यादा कंफर्ट प्रोवाइड करो पेशेंट्स को, पेशेंट की फैमिली को। और कोविड के टाइम पे जब आईसीयू में एक पेशेंट अपने लव लाउड वन से तो दूर है और वहाँ पर एलियन की पोशाक के अंदर डॉक्टर्स आते हैं पूरा एकदम कवर अप होकर के, पीपीई किट पहन करके, और फिर वो उनसे सवाल जवाब करे अगर कड़क लैंग्वेज में, तो वो प्रॉब्लम हो जाती है। तो ये चीज़ यहाँ पर इन तीन प्रिंसिपल्स पे काम करने की ज़रूरत है और जो भी रिकमेंडेशन थी वो हमने देख ली। इससे क्या हो जाएगा, प्रिसाइज मैनर में आप एक्यूरेट ट्रीटमेंट दे पाओगे इंडिविजुअल्स को, ठीक है। एक क्लियर कम्युनिकेशन स्टैब्लिश होने की ज़रूरत है और उसके लिए क्या ज़रूरत है कि आज के जो यंगस्टर यंग डॉक्टर्स हैं उनका अपग्रेडेशन हो, जो भी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है उसके साथ में, जो भी अभी कोविड ने लेसन्स दिए हैं उनको हमें लर्न करने की या उनके ऊपर कंटिन्यू करने की ज़रूरत है, ठीक है। आगे चलते हैं, देखो नेक्स्ट आर्टिकल है Past एज Present. हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर अभी गए हुए हैं संघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की फॉरेन अफेयर्स की फॉरेन अफेयर मिनिस्टर्स की मीटिंग में दुशांबे की, ठीक है, सेंट्रल एशियन कंट्री की कैपिटल दुशांबे, वहाँ पर, और बात हो रही है अफगानिस्तान के फ्यूचर से रिलेटेड। देखो ये तो डाउट ही नहीं है, अब तालिबान बहुत ज़बरदस्त पकड़ बना चुका है। जैसे जैसे अमेरिकन और वेस्टर्न मिलिट्री ट्रूप्स बाहर निकल रहे हैं वैसे वैसे अपनी पकड़ बना रहा है, और जिस तरीके से तालिबान ने पावर अपने हाथ में ली थी 1996 में, एग्जैक्टली वही चीज़ रिपीट होती हुई दिखाई दे रही है। और अमेरिका के विड्रॉल से देखो रीजनल पावर्स जैसे कि रशिया, चाइना, ये भी इतना कंफर्टेबल नहीं है। पर वो बात ठीक है कि कैसे भी करके तालिबान के साथ में अपनी एडजस्टमेंट कर रही हैं दोनों के दोनों पावर्स, रशिया और चाइना, और ये एक एश्योरेंस लेने में सक्सेसफुल तो बोल सकते हैं। अभी फिलहाल तो तालिबान ये बोल रहा है कि जो उइगुर मुस्लिम्स का जो सेपरेटिस्ट का जो एक कैंपेन चल रहा है, मिलिटेंसी जो चल रही है शिनजियांग प्रोविंस ऑफ चाइना उसमें, और या फिर आप देखो चेचन्या वाला जो रीजन है रशिया में, तो बोलो उसके अंदर आप देखो वहाँ पर जो सेपरेटिज्म का माहौल बना हुआ है कि अलग से हम कंट्री बनाएंगे हमारा, राइट, तो उन चीज़ों को लेकर के तालिबान से थोड़ा बहुत अश्योरेंस मिल गई कि हाँ चलो ठीक है, वहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। पर पाकिस्तान है वो बड़ा खुश हो रहा है इस टाइम पे, क्योंकि पाकिस्तान का सिक्का तालिबान के थ्रू चलेगा। पर पाकिस्तान को भी इस चीज़ का डर है कि तालिबान ने साफ साफ कह दिया कि हम पपेट नहीं है, पाकिस्तान जो कहेगा वो हमें करना पड़े। सिमिलरली जो इंडिया का आप देखो, ठीक है, तो पाकिस्तान की पकड़ भी इतनी ज़्यादा नहीं है जितनी हुआ करती थी, ठीक है। और इसके अलावा तालिबान अब लगातार अपनी पकड़ बनाए जा रहा है और इंडिया के लिए बड़ी चिंता की बात है, क्योंकि अब पाकिस्तान इस चीज़ को लेकर के ज़्यादा खुश है कि हाँ जी तालिबान अगर पकड़ बनाता है तो इंडिया की जो पकड़ है वहाँ पे अफगानिस्तान में वो ख़त्म हो जाएगी, तो इंडिया की डोमिनेंस ख़त्म होना पाकि वही बात है, हम जीते कि ना जीते, हमारा दुश्मन अगर हार गया तो हम जीत गए, वो वाली बात है, ठीक है। तो मिनिमम अश्योरेंस की बात की जा रही है। अब इंडिया देखो तालिबान को पहले तो रिकॉग्नाइज नहीं कर रहा था, क्योंकि 2017 से ट्रंप ने तो अपनी तरफ से बिल्कुल क्लियर खोल दिए थे पत्ते कि भाई हम तो विड्रॉ करेंगे यहाँ से, पर इंडिया ने तालिबान के साथ में इतनी ज़्यादा एंगेजमेंट रखी नहीं। पर अब आप देखो कि सितंबर फर्स्ट तक, इलेवन सितंबर समथिंग इतना है, नाइन इलेवन का ही तो अटैक था जो आपको पता ही है अमेरिका के ऊपर अलकायदा के द्वारा कराया गया था, उसी के बाद में तो अमेरिका ने इन्वेड किया था अफगानिस्तान में, ठीक है। तो ऐसे में आप देखो कि इंडिया तालिबान के साथ में एंगेज अभी नहीं कर रही है, तो वेट एंड वॉच के अलावा देखो ज़्यादा बातचीत बच नहीं रही है। कतर में अभी बातचीत होगी, दोहा वहाँ की कैपिटल है। इंट्रा अफगान टॉक्स जिसमें अफगानिस्तान की सरकार और तालिबान के लीडर्स बातचीत करेंगे, और तालिबान के लीडर्स बड़े बड़े स्मार्ट हैं, ये पिछले दो सालों से लगातार रशिया, चाइना, इधर आसपास की जो रीजनल पावर्स है वहाँ पर विजिट करते रह रहे हैं और उन लोगों को वेलकम भी किया जा रहा है, ठीक है। पर अब देखो ये तो रियलिटी हो चुकी है कि अभी पिछले दो, दो दशकों में इंडिया ने जो कुछ भी किया है ना, उसके लिए अब केवल और केवल इंडिया के हाथ में तो ज़्यादा कुछ रहा नहीं है। हाँ, बस रावलपिंडी that means Pakistan के अंदर अगर कुछ लोग इंडिया को फेवर करते हैं या इंडिया के साथ में रिलेशनशिप अच्छी बनाने की कोशिश कर रहे हैं, वो लोग शायद तालिबान को परसुएड कर सकें कि भाई आप ये गलत काम मत करो, नहीं तो देखो इंडिया के लिए तो मुश्किलें हैं, इसमें डाउट ही नहीं है, और वेट एंड वॉच के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। और जो रीजनल पावर्स है जैसे चाइना, रशिया, वो उनके साथ में अब देखते हैं क्या आउटकम आगे निकलता है लॉन्ग टर्म में, क्योंकि ये बातचीत बहुत बार कर चुके हैं इसलिए मैं थोड़ा शॉर्ट में बोल रहा हूँ। फिर बात आ जाती है Ghost of Section 66A। देखो यूपीए सरकार जब थी तो 2008 में ये सेक्शन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 में ऐड किया गया था और इसमें सीधा सा कहा गया था कि अगर कोई भी, अगर कोई भी ऑनलाइन अपनी पोस्ट शेयर करता है जो कि ऑफेंसिव है, जो कि किसी के लिए आप गलत स्टेटमेंट देते हो, तो उस केस में उनको सज़ा दी जाएगी, ठीक है। तो इसको फिर बाद में violation of right to right of free speech माना गया था। आर्टिकल 19 में आपको freedom of speech and expression दिया हुआ है, तो उसको उसका वायलेशन माना गया था इस सेक्शन 66 ए को, कि कोई भी अगर पोस्ट मान लो कि मान कोई पॉलिटिशियन को क्रिटिसाइज कर रहा है, जैसे ममता बनर्जी को उस टाइम पे एक इंडिविजुअल ने क्रिटिसाइज किया था, ठीक है, या फिर बाला साहब ठाकरे की जो डिमाइस हुआ था उसके बाद में जो गैदरिंग हुई थी, तो उसके लिए बोला कि इस तरीके से आप कैसे गैदर हो सकते हो, राइट। तो ऐसे में उन कमेंट करने वाले जो कार्टूनिस्ट थे, जो भी पोस्ट डालने वाले यूजर्स थे, उनके खिलाफ में सेक्शन सिक्सटी सिक्स ए का यूज़ किया गया और उनके खिलाफ में कार्रवाई की गई। तब जाकर के 2015 में श्रेया सिंघल, जो कि लीगल एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने केस दायर किया सुप्रीम कोर्ट में और बोला कि ये 66 ए जो है ना, वो आर्टिकल 19 क्लॉज 1 को ब्रीच कर रहा है, आप ये देखो। तो रिव्यू जब किया गया तो फिर बाद में स्ट्रक डाउन कर दिया कि ये वाकई में बहुत ही ज़्यादा गलत है कि आप कोई कमेंट शेयर कर रहे हो, कोई भी अगर पॉलिटिकल क्लास में कुछ गड़बड़ हो रही है उसके खिलाफ अगर आवाज़ उठाते हो और फिर उसके बावजूद उनको जेल में डाल देते हो जबकि वो एकदम सही बात पे पॉइंट उठा रहे हैं, तो ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ने 66 ए सेक्शन को ख़त्म कर दिया। पर जो नौबत है, जो परेशानी है वो ये कि आज छः साल हो गए इस पूरे मुद्दे को चलते ख़त्म हुए, उसके बावजूद अभी भी 745 के लगभग केसेस अभी भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में चल रहे हैं। तो अनअवेयरनेस देखो कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में मजिस्ट्रेट वहाँ पर केसेस सुन रहे हैं, पुलिस वहाँ पर अरेस्ट कर रही है, तो कितना ज़्यादा कम्युनिकेशन गैप है आप ये देख सकते हो। तो ज़रूरत क्या है कि एरोगेंसी को तो छोड़ा जाए पॉलिटिकल क्लास के द्वारा, और जो भी आपके सामने अभी कानून बने हुए हैं और सुप्रीम कोर्ट ने जो रिफाइनमेंट फिल्ट्रेशन कर दिया है, आप उनको प्रॉपरली इंप्लीमेंट करो, ठीक है, उनकी मॉनिटरिंग प्रॉपर होनी चाहिए। सरकारें आंख मूंद के बैठी हैं और लोगों को सज़ा हो रही है जबकि ये सेक्शन है ही नहीं अब, तो वो चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट है देखो द डबल इंजन इफेक्ट। इस आर्टिकल को तो वैसे लिखा है बृंदा करात, ये देखो कम्युनिस्ट पार्टी से बिलोंग करती है। इनका ये कहना है कि एंटी सी ए ए का जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आया था उसके अगेंस्ट में जो प्रोटेस्ट हुए थे उनको जब दबाया गया या फिर उन प्रोटेस्ट को जब हाईलाइट हुए थे, ये मेनली बात की जा रही है फरवरी 2020 की, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट दिल्ली की बात करें, शाहीन बाग जिनको राइट्स हम अलग अलग नामों से जानते हैं। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे इश्यूज हैं जिनको दबाने के लिए जो पॉलिटिकल क्लास के लीडर्स हैं उनके द्वारा स्टेटमेंट दिए जाते हैं, हेट स्पीचेस, ठीक है, कि किसी एक कम्युनिटी को, किसी एक क्लास को, किसी एक कैटेगरी को आप सोशली वो लोग मतलब एक तरीके से उनको मार्जिनलाइज कंसिडर करके उनके अगेंस्ट में उल्टे सीधे आप स्टेटमेंट देते हो, उनको रोकने में सरकारें लगातार बैक टू बैक फेल हो रही है। हम यहाँ पे रूलिंग सरकार की बात नहीं करेंगे, हम सरकारों की बात करेंगे, ठीक है। देखो यहाँ पर फिर लास्ट फिर बाद में पॉलिटिक्स आरएसएस बीजेपी की वो हमारे इतने काम की नहीं है। एक तो क्या कि हेट स्पीच मतलब जो कि सोशल वायलेशन को क्रिएट करे, जहाँ पर लड़ाई होने के डर हो, दंगे होने के डर हो, ऐसे स्पीचेस को रोकने के लिए सरकारें कदम अच्छे से नहीं उठा पा रही हैं। कम्युनल पॉलिटिक्स की अगर बात करें तो इसने लगातार अपने आप को फ्लॉरिश किया है जब जब भी लीगल फ्रेमवर्क हमारे यहाँ पर कमज़ोर रहे हैं। और स्पेसिफिकली बात की जाए अभी हेट स्पीच की, चाहे सोशल मीडिया हो, चाहे आप मीडिया के सामने आकर के बोलो, चाहे आप कहीं पर भी कोई Discussion डिबेट हो रहा हो, तो वहाँ पर आप ऐसे स्टेटमेंट दे देते हो जिसके चलते हैं जो सोशल कोहेशन होना चाहिए वो टूट रहा है हमारा, वो नहीं टूटना चाहिए। तो देखो सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्टिव्स भी आए हुए हैं जिसमें नाम है, जिस केस का नाम है प्रवासी भलाई संगठन वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया। साथ में लॉ कमीशन की 57 पेजेस की रिपोर्ट आई हुई है 2017 में, तो उसमें रिकमेंड किया हुआ है कि सरकार को अब कैसे भी करके इनको प्रोहिबिट करने की ज़रूरत है, उन सारे स्टेटमेंट्स को, उन सभी एक्टिविटीज़ को जो हेट्रेड को फैलाए, जो नफरत फैलाए, कम्युनल वायलेंस को इंक्रीज करने के लिए पुश करे, जो कि सोसाइटी में डर फैलाए और प्रोवोकेट करे वायलेंस को सर्टेन केसेस में, उनको रोकने की ज़रूरत है। ये सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है। तो वैसे तो पॉलिटिकल पॉइंट है, पर ये बोल रहे हैं राइटर कि सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ को, सिटीजन्स को अलर्ट होकर के काम करने की ज़रूरत है, तब जाकर के ये हेट स्पीचेस को हम रोक पाएंगे, ठीक है। बाकी तो पॉलिटिक्स से इतना काम करनी है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है यूनिफॉर्म सिविल कोड से रिलेटेड। देखो इस आर्टिकल में सिस्टर लूसी का केस बताया जा रहा है कि वो मैथ्स की टीचर थी, रिटायरमेंट के बाद में उनके उनको सब सारी चीज़ें उनकी जब्त कर ली गई, ठीक है, उनके पास में लाइवलीहुड के लिए कोई ऑप्शन नहीं था। तो इसमें क्या होता है, देखो कैथोलिक चर्चेज जो होते हैं ना, चर्चों में जो काम करती हैं जो नन्स, और उन्हीं के अंडर में जो कॉन्वेंट स्कूल्स चलती हैं, तो ऐसे परिस्थिति में वहाँ पर जो स्कूल एजुकेशन में जो टीचर्स हैं वो अपनी ज़िंदगी को सेलिबेसी में ब्रह्मचार्य जीवन वो बिताती है, ठीक है। फिर उसके बाद में वो अपनी लाइफ में अच्छे खासी एजुकेशन दे करके जब वो अपने राइट्स की बात करती हैं, जहाँ पर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ये चीज़ एनविसाज की हुई है कि हाँ जी हमारे यहाँ पर फंडामेंटल राइट्स दिए हुए हैं पार्ट थ्री ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, उनके बेसिस पे वो अपने राइट्स की डिमांड करती हैं, तो उन राइट्स का प्रोटेक्शन नहीं होता है। और ये कहा जाता है केरला हाई कोर्ट के द्वारा कि जो कुछ भी आपके रिलीजियस डॉक्यूमेंट में लिखा हुआ है, क्योंकि आपने रिलीजन के नाम के ऊपर, रिलीजन के नाम के ऊपर आपने क्या ये कॉन्वेंट स्कूल ज्वाइन किया था, आप वहाँ की नन बने और उसके बाद में आप वहाँ पर छोड़ करके फिर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिस पे अपने राइट्स की डिमांड करते हो, तो बोला हम उसमें इंटरवीन नहीं करेंगे। तो राइटर है ना वो खुद प्रिंसिपल है सेंट स्टीफन कॉलेज दिल्ली के, तो वो ये कह रहे हैं कि इन चीज़ों को चेंज करने की ज़रूरत है, नहीं तो सिस्टर ल्यूसी जैसे पता नहीं कितनी और नन्स हैं जो परेशानियों का सामना करती रहती हैं। इसीलिए ज़रूरत है कि एक कॉमन सिविल कोड लाया जाए जिससे कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के जो प्रोविजंस है वो अप्लाई किए जाएं, बजाय कि ये जो रिलीजियस इश्यूज हैं रिलीजियस कानून लगा करके करे जाते हैं। जैसे कि ट्रिपल तलाक का केस था वो भी ऐसा ही कुछ था। इसके अलावा ये बताया जाता है कि सोशो इकोनॉमिकली अगर देखा जाए तो जो भी नन्स अगर आती हैं किसी भी चर्च में या कहीं पर भी कॉन्वेंट स्कूल्स में पढ़ाने के लिए, उनके साथ में क्या इशू रहता है कि जो गरीब बैकग्राउंड से आती है ना, पुअर सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड से, उन लोगों के साथ में बहुत ज़्यादा अब्यूजिव बिहेवियर किया जाता है, उन लोगों के साथ में बिल्कुल गलत बिहेव किया जाता है। अभी आपने देखा होगा एक केस था कि सिस्टर अभया, उनका केस था कि उनकी इल हेल्थ थी, बहुत ज़्यादा परेशानी हुई थी, या फिर जो केरला में कैथोलिक चर्च है उसके पीछे एक कुआं था, कुएं के अंदर डेड बॉडी मिली थी, वो सारे केसेस। तो ऐसे में आप सेपरेट कैसे कर सकते हो? क्या एक क्रिश्चियन लेडी जो कि चर्चेज में वहाँ पर अपनी लाइवलीहुड अर्न करने के लिए कंटिन्यू रह, रह रही है, उन लोगों की क्या वहाँ पर प्रोटेक्शन नहीं होनी चाहिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के तहत? तो ये चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है। केस स्टडी जो है वो नन की है, ठीक है। सिस्टर ल्यूसी का थोड़ा एग्जाम्पल मैंने एलाबोरेटली बताया है। तो डिमांड क्या हो रही है? कॉमन सिविल कोड की, या फिर हम बोल सकते हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड, आर्टिकल 44। एक और पॉइंट आपके पास में मिल गया इसको फेवर करने के लिए, ठीक है। तो चलिए Discussion में इतना ही था, बाकी तो ये सरकारों का कंपैरिजन है। यूपीए एनडीए क्या कर रही थी, बोले यूपीए ने बड़े बिजनेस हाउसेस को ज़्यादा फेवर किया था, एनडीए ने छोटे बिजनेस जो एमएसएमईज है उनको फॉर एक तरीके से एनकरेज कर रही है, या फिर जो लोकल लोग हैं ऑर्डिनरी पीपल उनका सपोर्ट कर रही है बिग कॉरपोरेट्स की बजाय, ठीक है। 2008 में जो क्राइसिस आया था उसकी वजह एक ही थी कि बहुत ज़्यादा लोन दे दिया गया था बड़े कॉरपोरेट हाउसेस को, ठीक है। फिर शुरुआत आती है, लाइन हो जाती है जब सत्यम बर्बाद होता है, ठीक है, राजू क्या किया समथिंग करके। तो ये सारी चीज़ें पॉलिटिक्स है, देख लेना आप देखना चाहो तो। Discussion में तो इतना ही है। Thank you.